गर्मियों का समय आ गया है। महिलाओं के मन में बच्चे को लेके बहुत ज़्यादा डाउट होते हैं। जैसे गर्मियों का समय आ गया है तो क्या हम बच्चे को डेली नहला सकते हैं? कितने महीने के बच्चे को हम डेली नहला सकते हैं? बहुत सारे डाउट होते हैं। तो वही डाउट आज मैं क्लियर कर दूंगी आपके। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। मैं हूँ रेशु, आप सभी के साथ। आप देख रहे हो Reshu's baby care YouTube channel. तो फ्रेंड, जैसे कि सबसे पहले हम बात करें न्यू बॉर्न यानी कि ज़ीरो टू थ्री मंथ के बच्चों की, तो ज़ीरो टू थ्री मंथ के बच्चे वैसे भी उनकी स्किन बहुत ज़्यादा डेलिकेट होती है। अभी एटमॉस्फेयर में वो अपने आप को सेट कर रहे होते हैं, उनकी स्किन भी सेट हो रही होती है और बच्चा अभी बहुत ज़्यादा छोटा होता है। तो इसीलिए इस टाइम बच्चे को आपको केवल हफ्ते में तीन बार तक ही नहलाना चाहिए। तीन बार से ज़्यादा बच्चे को नहीं नहलाना चाहिए। और जब बेबी का जो गर्भनाल है वो गिर जाता है तभी से नहलाना शुरू करना चाहिए। उससे पहले स्पंचिंग वगैरह आप कर सकते हो, मतलब कि गीले कपड़े से बच्चे की बॉडी को क्लीन करते रहिए, लेकिन नहाइए बिल्कुल मत, क्योंकि जो गर्भनाल है वो गीला नहीं होना चाहिए। जब गर्भनाल गिर जाए अपने आप तभी बच्चे को नहलाना शुरू करना चाहिए। वो भी गर्मियों के मौसम में हफ्ते में तीन बार तक आप नहा सकते हो। नेक्स्ट, जैसे ही आपका बेबी फोर मंथ का हो जाता है, फिर आप जैसे गर्मियों का मौसम है तो आप बच्चे को फिर डेली नहला सकते हो, लेकिन एक बार ही दिन में, इससे ज़्यादा नहीं। और बच्चे को नहाने के लिए केवल और केवल आपको गुनगुने पानी का ही इस्तेमाल करना चाहिए, चाहे baby zero to three month हो या इससे बड़ा हो, गुनगुने पानी का ही आपको इस्तेमाल करना चाहिए। बहुत ज़्यादा ठंडा या गर्म पानी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और नहलाने के प्रोडक्ट, बेबी स्किन केयर के प्रोडक्ट जो भी आप इस्तेमाल कर रहे हो वो बेबी केयर ही होने चाहिए। बड़ों के प्रोडक्ट या घर में कोई भी प्रोडक्ट पड़ा है किसी भी बच्चे का, बड़े बच्चे का, वो आपको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। बेबी स्किन केयर रेंज अलग से होती है, वही आपको इस्तेमाल करना चाहिए अपने बच्चे के लिए। जो भी आप प्रोडक्ट यूज़ करो वो माइल्ड होने चाहिए, बेबी की स्किन के लिए सेफ़ होने चाहिए, ठीक है ना। इन बातों का ध्यान रख के आप बच्चे की अच्छे तरीके से देखभाल कर सकते हो। मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। I hope video पसंद आया होगा। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करें। Thanks for watching.